Good morning everyone, fifth class. Today is ninth of December और डे है वेंसडे। तो हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। रिवीजन में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Indian number system. Indian number system में सबसे पहले बात करते हैं कि इससे रिलेटेड जो वो किस टाइप के क्वेश्चन जो वो पूछे जाते हैं। ठीक है, कई बार आपको जो वो एग्जाम में फर्स्ट ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि how many zero are there in one crore या वन लैक्स या टेन लैक्स या टेन करोड़। ठीक है, आपको जीरोज पूछी जाती है कि वन करोड़ में कितनी होती है, टेन करोड़ में कितनी होती है। ठीक है, करोड़ से ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, लेकिन करोड़ तक तो आपको पता ही होना चाहिए कि कितनी जीरोज होती है। लैक्स में कितनी होती है, थाउजेंड तो आ, आ, सभी को पता ही होगा कि थाउजेंड में थ्री होती है, हंड्रेड में टू होती है, ठीक है, टेन में जीरो होती है। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए टेन लैक्स में कितनी होती है। ठीक है, तो फर्स्ट ही क्वेश्चन कई बार जो है वो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाउ मेनी जीरो, कितनी जीरो होती है, या टेन करोड़ में पूछा जाएगा, कुछ भी पूछा जा सकता है। ठीक है, या आपको जो वो कोई नंबर दिया होगा जैसे कि two three four zero zero nine, ठीक है, तो ये नंबर दिया है, इसको बोला होगा कि इसको जो है वर्ड्स में लिखो। ठीक है, वैसे आप फिफ्थ क्लास में पढ़ रहे हो तो आपको जो वो ये तो आना ही चाहिए, पर आना चाहिए, इसलिए जो वो एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन भी, ये सिंपल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, मतलब कि इसको वर्ड में लिखना है। तो वर्ड्स में लिखने के लिए आपको पता होना चाहिए वंस कैसे काउंट करते हैं। वंस indian number system की बात कर रहे हैं आज हम, तो ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, फिर टेन थाउजेंड के बाद क्या आ जाता है, लैख आ जाता है। ठीक है, तो क्या पढ़ेंगे इसको, two lakhs thirty four thousand, ठीक है, नाइन बचा तो थर्टी फोर थाउजेंड नाइन। ठीक है, तो ऐसे अगर आपको जब वो एक काउंटिंग आती होगी indian number system वाली वंस टेंस हंड्रेड, तो आप किसी भी नंबर को जो वो आसानी से वर्ड्स में लिख सकते हो, जीरो भी कैलकुलेट कर सकते हो, जीरो भी फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसी की वंस टेंस हंड्रेड की। देखिए वंस का मतलब वन ही है, टेंस का मतलब आपको पता है टेन, हंड्रेड मतलब दो जीरो, थाउजेंड मतलब थ्री जीरो, टेन थाउजेंड मतलब कि फोर जीरो। ठीक है, एक एक जीरो जो वो बढ़ती चली जाएगी। टेन थाउजेंड के बाद आता, आता है lakhs, very important five zero, ten lakhs is also very important. कितनी होगी इसमें, अगर इसमें फाइव जीरो है तो इस टेन लैक्स में कितनी हो जाएंगी, सिक्स हो जाएंगी, फिर करोड़ में कितनी हो जाएगी, सेवन हो जाएगी, टेन करोड़ में कितनी हो जाएंगी, एट हो जाएंगी। ठीक है, आपने जो वो दो चीज़ें याद रखनी है, लैक्स और करोड़। ठीक है, लैक्स में कितनी होती है, फाइव होती है, करोड़ में कितनी होती है, सेवन होती है। देखिए अगर लैख में फाइव जीरो होंगी तो टेन लाख में कितनी हो जाएंगी, सिक्स हो जाएंगी, एक जीरो बढ़ जाएगी क्योंकि टेन बोल रहा है। ठीक है, क्योंकि टेन में एक जीरो और होती है। ठीक है, तो करोड़ में सेवन तो टेन करोड़ में एट हो जाएगी। तो मतलब आपने जो वो दो चीज़ें याद रखनी है, थाउजेंड तक का तो सभी को पता ही होता है, थाउजेंड में थ्री जीरो होती है। ठीक है, तो लैख में फाइव जीरो, टेन लैक्स में सिक्स जीरो, करोड़ में सेवन जीरो, मतलब आपको लैख और करोड़ भी ही याद रखना है, लैख में फाइव और करोड़ में सेवन। ठीक है, आप आगे भी याद रख सकते हो, वैसे आपके आ, काम आगे जो वो ज़्यादा नहीं आने वाला है, लेकिन फिफ्थ क्लास में नहीं आने वाला है, आगे जा कर के आपको शायद काम में आ जाए। ठीक है, तो इन सभी को लिख लें, वैसे यहाँ पे सारे लिखे हुए हैं, अरब, टेन अरब, फिर खरब आ जाता है। ठीक है, एक एक जीरो बढ़ती जाएगी, अरब में कितनी होती है, नाइन। ठीक है, टेन टेन करोड़ में एट होगी, अरब में होगी नाइन, तो टेन अरब में हो, हो जाएगी टेन, ठीक है, खरब में हो जाएगी इलेवन, फिर ट्वेल्व, फिर ऐसे ही आगे तक चलता जाएगा, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen, last है टेन संख, ठीक है। तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है। चलिए एक कोई छोटा सा नंबर लेकर के देखते हैं कि हमें जो वो आता है या नहीं आता है, ठीक है। तो एक नंबर लेते हैं, जैसे कि मैंने अपनी मर्जी से लिख लिया two three nine nine four six five, ठीक है। ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं है, पहले तो देख लें कि indian number system में आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले अगर आपको कॉमास लगाना आ गया तो समझ लो सब कुछ आपको आता है, ठीक है। तो कॉमास कैसे लगाते हैं, कॉमा जो वो इस राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की साइड चलते हैं और कॉमा जो वो थ्री के बाद टू टू छोड़ के लगाते हैं। देखिए वन टू थ्री, थ्री छोड़ा कॉमा लगा लिया, ठीक है। उसके बाद टू टू छोड़ के कॉमा लगाना है, तो टू छोड़ के यहाँ पे मैंने कॉमा लगा लिया, एक लगाया मैंने थ्री छोड़ के यहाँ पे और एक लगाया मैंने, फिर टू टू चले गया आगे को, ठीक है। लेकिन जो इंटरनेशनल नंबर सिस्टम होता है उसमें जो वो थ्री थ्री छोड़ के ही कॉमास लगता है, ठीक है, थ्री थ्री। इसमें क्या होता है, इसमें थ्री छोड़िए पहले, फिर कॉमा लगाइए, फिर टू छोड़ के फिर आगे जो वो टू टू चलता जाएगा, ठीक है। इसको पढ़ना स्टार्ट करना है, आपको पता है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ten thousand के बाद आता है लैख, फिर आ जाता है टेन लैख, ठीक है। जो जो कॉमास के अंदर है उसको इकट्ठे ही पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे आता है टेन लैक्स, इसका मतलब है यहाँ पे लिखेंगे हम लोग ट्वेंटी थ्री लैक्स, ठीक है। ट्वेंटी थ्री है तो इसका मतलब है एक नहीं है, एक होता तो लैख ही होता, ट्वेंटी थ्री है तो लैक्स ही होगा, ठीक है, एस लगेगा मतलब। तो twenty three lakhs ninety nine, आगे क्या है ninety nine thousand four hundred sixty five, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। चलिए एक थोड़ा सा बड़ा नंबर लेते हैं, जैसे कि one two three four five six seven eight, ठीक है, एट डिजिट का मैंने नंबर ले लिया। मुझे पता है indian number system में मैंने इसको लिखना है, तो थ्री के बाद मैंने छोड़ दिया कॉमास, फिर टू टू के बाद मैं यहाँ पे लगा लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कॉमास भी लगा लिया है। मैं पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूँ राइट हैंड साइड से, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakhs, ten lakh, फिर आता है वन करोड़, ठीक है। वैसे लिखेंगे कॉमास के अंदर जो है उसको इकट्ठे ही हमने पढ़ना है, ठीक है। तो वन करोड़, फिर क्या आ जाएगा करोड़ के बाद ट्वेंटी थ्री लैक्स, क्योंकि ट्वेंटी थ्री के आगे देखिए कितने डिजिट है, फाइव डिजिट होंगे, क्योंकि लैक्स में फाइव जीरोस होती है, ठीक है। Twenty three lakhs forty five को इकट्ठे पढ़ना है कॉमर्स के अंदर forty five thousand six hundred seventy eight, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल हो गया अब, ठीक है। आपको I hope कि आप समझ गए होंगे कैसे इसको करना है, ठीक है। तो आप याद रख लें, ज़्यादातर आप जो है वो खरब तक याद रख सकते हो। अगर आपने थोड़ा सा एडवांस में जाना है तो खरब तक आप याद रख लो, बाकी आपसे जो है कोई ज़्यादा नहीं पूछेगा, करोड़ टेन करोड़ से ज़्यादा कोई आपसे नहीं पूछने वाला है, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। आ, कल एक नया टॉपिक होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतने काफ़ी है, इसको आप लोग लर्न कर लें अच्छे से, प्रैक्टिस करें अच्छे से। Okay, thank you.